Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि Pdf kaise download karen. अगर आप अपने मोबाइल में Pdf download करना चाहते हैं और उसे अपने फाइल मैनेजर में लाना चाहते हैं तो कैसे आप download करेंगे, चलिए मैं आपको बता देता हूं। इसके लिए आपको किसी भी ऐप की ज़रूरत नहीं है, बस एक क्लिक में आपका Pdf आपके मोबाइल में download हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कैसे download करेंगे। तो यहाँ पर मेरे whatsapp पर Pdf आया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसे मुझे download करना है और मुझे अपने फाइल मैनेजर में लाना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ whatsapp में आने के बाद यहाँ किनारे में आपको तीन डॉट दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स का, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा चैट्स, इस पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा मीडिया विजिबिलिटी, इसको आप हमेशा ऑन रखिएगा ताकि आप जो चीज़ भी download करें अपने whatsapp से वो आपके फाइल मैनेजर में जाकर सेव हो जाए। ओके, तो यहाँ से आप बाहर आ जाइए। अब यहाँ पर मैं इस अकाउंट को ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए ये Pdf आया हुआ है, इसको मुझे download करना है। तो यहाँ देखिए एक छोटा सा download का आइकन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब ये download होने लग जाएगा। ये download हो गया, यहाँ से मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। अब इसको मुझे फाइल मैनेजर में लाना है। अब यहाँ पर चलिए मैं आपको फाइल मैनेजर में चल के दिखा देता हूँ। ये देखिए मैंने जैसे इसको download किया तो ये मेरे फाइल मैनेजर में आ चुका है। लेकिन हो सकता है कि जब आप download कर रहे हो तब ये फाइल मैनेजर में ना आ रहा हो। तो आपको क्या करना है, पहले इसको download कर लेना है यहाँ से। इसके बाद इसको ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ सबसे किनारे में देखिए आपको तीन डॉट दिखेगा कोने में, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा download का, आपको यहाँ download पर क्लिक कर देना है। जैसे आप download पर क्लिक करेंगे तो अब ये आपके फाइल मैनेजर में जाकर download हो जाएगा। चलिए मैं आपको इसको दिखा देता हूँ। यहाँ से मैं आ गया फाइल मैनेजर में। अब देखिए ये दोबारा से यहाँ पर मेरे फाइल मैनेजर में download हो गया है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले ये whatsapp से download हुआ था, उसके बाद जब हमने दोबारा से download किया तो ये गूगल ड्राइव से download हुआ है। यानी कि ये जो हमारा Pdf है वो हमारे मोबाइल में download हो चुका है। तो बहुत ही आसान है Pdf को अपने मोबाइल में download करना। अब कई लोगों के लिए हो सकता है ये वीडियो काम ना करे क्योंकि वो लोग कहीं और से Pdf download कर रहे हों। अगर आप Gmail से Pdf download कर रहे हैं या कहीं वेबसाइट से download कर रहे हैं तो उसमें तरीका थोड़ा अलग हो सकता है, लेकिन इसी प्रकार से आपको वहाँ पर download का ऑप्शन कहीं ना कहीं मिल जाएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।